अगर आपको भी बेसन के लड्डू खाना बहुत पसंद है और आपसे अच्छे से बेसन के लड्डू बन नहीं पाते हैं,
मैं कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी।
उसको फॉलो करके आप बहुत ही परफेक्ट तरीके से बेसन के लड्डू बना पाएंगे। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, गैस चूल्हे पे कढ़ाई रखना है। कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें एक कप घी ऐड करना है। आप किसी भी कटोरे या कप से मेजर कर सकते हैं। उसके बाद हम उसमें जिस कप से हमने घी लेना है उसी कप से हमें besan भी ऐड करना है इसमें। तो हमने एक कटोरा घी लिया था तो उसमें दो कटोरा हम besan ऐड करेंगे। एक टिप्स, besan को हमें लगातार चलाते हुए भूनना है और हमें लो फ्लेम करके ही भूनना है। हाई फ्लेम करके हमें besan को नहीं भूनना है। हाई फ्लेम करके अगर हम besan को भूनेंगे तो हमारा besan जो है ऊपर से तो पक जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा ही रहेगा और बाद में हम जब लड्डू बनाएंगे तो लड्डू जो हमारे कड़वाएंगे, अच्छा सा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसे अच्छी तरह भूनने का राज ही है, जब ये इसकी खुशबू से आपका पूरा रूम महक उठेगा, आपका पूरा किचन महक उठेगा, तो आप लोग समझ जाना कि हाँ हमारे besan जो है परफेक्ट तरीके से भून चुके हैं। इसे भूनने में हमें लगभग 20 मिनट का टाइम लगता है। पूरे 20 मिनट हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है।
इसे हमें चलाते रहना है।
और 20 मिनट के बाद ये देखिए इसमें से थोड़ा सा घी रिलीज हुआ है और ये थोड़े से मॉइस्चर हो गया है besan में।
ये बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। हमने बोला था ना, जब ये होने लगेगा तो ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा।
तो इसमें हम एक चम्मच घी और ऐड करके और थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर लाएंगे और इसे लगातार गैस का फ्लेम लो करके ही हमें इसे चलाते हुए और भूनेंगे।
तब इस स्टेज पे हम इसमें थोड़ी सी और घी ऐड कर देंगे।
हाई फ्लेम पे तो ये फटाफट से डार्क हो जाएंगे, पक जाएंगे जल्दी से, लेकिन हमें डार्क नहीं करना है, बस लो फ्लेम करके ही इसे अच्छे से पकाना है। और इस वक्त पूरा खुशबू से इसके पूरा हमारा किचन महक रहा है। और इसमें अब भूनने के बाद 20 मिनट के बाद इसमें हम पानी के छींटे दे देकर दो मिनट और भूनेंगे, क्योंकि जब हम छींटे देंगे पानी के तो ये जो बेसन के लड्डू हमारे हैं वो बहुत ही दानेदार बनेंगे और खाते समय जब मुंह में थोड़ा सा दानेदार क्रंचीपन आता है तो बहुत अच्छा सा टेस्ट लगता है। तो इसे दो तीन बार हमें पानी के छींटे देने हैं और गैस का फ्लेम लो करके ही इसे हमें भूनना है। तो इसे हम चलाते हुए लगातार भून लेंगे। इसमें थोड़े सा हाथ दुखते हैं लेकिन कोई बात नहीं, इसे हमें लगातार चलाना होता है, क्योंकि अगर छोड़ देंगे तो ये एक साइड जल जाएंगे और दूसरी साइड ये डार्क हो जाएंगे। तो इसे अब हम ये लगातार हो चुका है, इसे अब हम ठंडा करके एक बाउल में निकाल लेंगे। तो ये बिल्कुल हमें इसे ठंडा नहीं करना है, ये थोड़े से वार्म रहे तभी हमें इसमें bhura ऐड करना है। bhura आसानी से मार्केट में मिल जाता है।
अगर आपके पास बूरा अवेलेबल नहीं है तो आप लोग क्या कीजिए कि चीनी को पीस कर मिक्सी में और उसे आप लोग ले सकते हो। हाँ, लेकिन चीनी हम थोड़े से कम ही यूज करेंगे क्योंकि बूरा जो होता है वो थोड़े से ज़्यादा मीठे नहीं होते और चीनी जो होता है वो हमारा परफेक्ट मीठा होता है। तो जैसे हमने इसमें एक कप घी ऐड किया, दो कप सूजी सॉरी besan ऐड किया, तो हमें अगर बूरा लेंगे तो दो कप हमें यूज करना है और अगर चीनी लेंगे तो एक कप हम इसमें डालेंगे और सारे चीज़ों को हम डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। ये भी एक टिप्स है कि परफेक्ट मेजरमेंट होना काफ़ी ज़रूरी होता है, तभी हमारे बेसन के लड्डू जो है अच्छे तरीके से बन पाएंगे। क्योंकि हमने बूरा लिया था तो हम दो कप besan लिए थे तो दो कप ही हम इसमें बूरा ऐड करेंगे और सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे जितनी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे उतनी अच्छी हमारी लड्डू जो बन के तैयार होंगे। और लास्ट में जो होता है मॉइस्चर छोड़ देता है besan, तो अगर आप लोग के besan मॉइस्चर ना छोड़े तो आप लोग उसमें एक चम्मच घी, एक चम्मच या दो चम्मच घी ज़रूर ऐड करने कर लेना, ताकि जो लड्डू हमारे परफेक्ट तरीके से बंध जाए, क्योंकि बंधना ज़रूरी है। और besan जो अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब हम इसको लड्डू बनाएंगे। मुट्ठी में लेकर ऐसे बांधेंगे तो यह आसानी से लड्डू के शक्ल में आ जाएंगे, लड्डू हमारे बन जाएंगे। तो हमें सब besan को ऐसे ही गोल गोल से लड्डू बना लेने हैं, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। देखिए कैसे लड्डू बन रहे हैं। तो इसके हमें ऐसे ही लड्डू बनाने हैं। अगर आप लोग को बेसन के लड्डू बनाने में कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग के साथ क्या-क्या दिक्कत आ रही है, क्या-क्या परेशानी हो रही है। तो मैं एक और वीडियो बताऊंगी और उसका सल्यूशन उसमें बताऊंगी आप लोग को, क्योंकि इसमें हमने परफेक्ट मेजरमेंट और सही से इसे भूनना बताया है। इस तरीके से आप लोग अगर बेसन के लड्डू बनाओगे तो आप लोग के भी बेसन के लड्डू बहुत ही यमी और टेस्टी बन के तैयार होंगे। और आप लोग इसे एक सप्ताह तक स्टोर भी करके रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, बशर्ते कि इसमें हवा नहीं लगना चाहिए, हवा लगेगा तो ये पिघल जाएंगे, नहीं तो ये एक सप्ते तक आसानी से स्टोर करके आप लोग इसे रख सकते हो। अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बगल में घंटी का बटन होता है उसे ऑल पे ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.